नमस्कार दर्शक बंधुरा आबार आम्रा फिडे एलाम न्यूस जोई बिंडियार यूट्यूब चानेले आपनों देश आमने कांचोन जोंग है एक्सपेसेल आपडेट निये एबाम बेश कीछू आपडेट इतीमों थे आपनारा जेने फिले छेन जे रेस्क्यू वार्क्स चोल छे एकदम जुद्धो कालीन तत परताय शेखाने एबाम शेखाने रेल बोडेर किन्तु जे बॉक्तो पो शेगूलो किन्तु उठे शेखाने आपना दे शामने शेही रेल पी द्याखाबो एबाम एचाराओ प्रधान मंत्री टुइट करे शोग्यापन करेछेन एबाम तिनी सब रखम सहजोगीता आश्चास दीछेन एबाम शेखाने जे शब रखम भावे प्रशासने तरोफे दुर्जोग मुकाबिला करा होच्छे दुर्भटन अस्ताले मुक किसको जावार पुसथो तिनी छेन एबाम समभत दीनी चातार फ्लाइटेर ब्याभस्ता कर छेन तर शेकाने जावत जेन आबाम शेखाना जो फ्लाइटेर ब्याभस्ता करें शेकानë होच्छे दीनी machst मृ एबाम से दुर०ं आज तरोफे connected to he supports युदु suis गुसंके ए बां जारा आ होतो होएचेन तादेर आराय लोग खोडा का खोति पूरान कता घुसना करोएचेन डू लोग कोडा का मिरितो देर प्रतिक किन्तु परिबारेर प्रतिक किन्तु तेरिणी दुवाज आपना देर शोंगे आमी ठागबो शुदिप्त चक्रबती नियुज विंडिया तरपे एबं तारागे आपना देर देखी नीचे ज्वायवर्मा की बोलचें रेलोए सेप्टी बोरे टियर्मेन तीनी की बोलचें ताल बक्तव बाए पर आपना शुने निच्छे आज सुबह ये हादसा हुआ है कंचन जंगा ट्रेन जो की अगरतला से सियाल्दा जा रही थी उसका एक्सिडेंट हुआ है रियर एंड से एक गुड्स ट्रेन ने पीछे से सिगनल को डिस्रिगार्ड करके आके उसको हिट किया है उसकी वज़े से जो सबसे पीछे का गार्ड का डिबबा था वो बुरी तरह से शती ग्रस्त हो गया है और आगे दो पार्सल वैन लगे हुए थे जिनकी वज़े से ज्यादा शती और पैसेंजर्स को नहीं हुई और उसके आगे जो जनरल गंपार्टमेंट थे वो भी सबसे पहले हमारी प्रायरिटी यही थी कि रस्क्यू हो जाएं लोग तो रस्क्यू ऑपरेशन्स कंप्लीट हो गए हैं हमारा एरिया ओफिसर जो जल्पाई गुडी में न्यू जल्पाई गुडी में है वो और उसकी टीम तुरंद महां पहुँच गया थे यह करीब 10 किलो अर्मी एवरीबडी सब कोई महां पर पहुच गया है घटनास्तर पर रेस्क्यू के लिए तो सारा रेस्क्यू कंप्लीट हो गया है अनफॉचनेटली यह खबर है कि करीब 5 लोगों की जाने गई है और हमारा जो स्टाफ है हमारा जो ड्राइवर थे जिन्होंने वो सिगनल इसिद्धी को डिस्रिगार्ड करके आगे चले गए उनकी भी जान चली गई है और जो गार्ड थे जो सबसे पीछे का डिभा था ठंचन जंगा का उनकी भी जान गई है अभी तक हमारी जानकारी के अनुसार पांच पैसेंजर्स की डेथ हुई है और बाकी लोगों को जो वहां का नजदीकी अस्पताल है मेडिकल कॉलेज है नॉर्थ बेंगॉल मेडिकल कॉलेज वहां पर पहुंचा दिया गया है सारी अम्बूलेंसेज आ गई थी उसकी मदद से लगब पचास लोग इंजर्ड हैं जो कि अभी हॉस्पिटल में है पर इंजरी शायर उतनी ग्रीवस नहीं है और पूरी तरह की अब पहुंच गए हैं और उनको उनका इलाज पूरी तरह से कराया जा रहा है जो पैसेंजर है उस ट्रेंट पहुंच सके इसके लिए क्या सुझाए जी इसके लिए हमने सबसे पहले तो यह अरेंजमेंट किया कि सबसे पहले तो लोग रिस्क्य हो जाएं जो भी लोग उस हो गया है उसके बाद अब जो बची हुई ट्रेन है बाकी जो ठीक था खालत में ट्रेन है उसको अभी हम लोग निकाल रहे हैं आगे डीजल लगा के और उसको अपने गंतव्य तक पहुचा देंगे तो वो अभी किसी भी समय चल सकती है वो ट्रेन और उसमें जितने भी य तरह की फाइनांशियल हेल्प और बाकी सुधाएं दी जाड़े के रेलबे मुखते दौरे मंति जी ने एन्हांस्ट एक्सक्रेशिया एनाउंस कर दिया है वो अमांट उनको हेल्प फाइनांशिल सपोर्ट जो है वो तुरंद डिसबर्स कर दिया जाएगा और जहां तक मे परिजन और उनके जो वेलबिशर्स हैं वो उनको कंटाक्ट करना चाहते हैं उसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं उसके लिए हम लोगोंने सब जगे हेल्प लाइन्स कोल दी है ये ट्रेन अगर तला से चलके सियाल्दा जाती है तो वहां के जितने भी एन्रूट सब जगे स्टैब्लेश हो गई है help lines हो गई है जो की हम लोगोंने share की है आप लोगों से उनको कृप्या करके flash करते नहीं कि जो लोग फोन पे जानकारी लेना चाहते हैं उनको भी फोन पे जानकारी मिलते हैं किस तरह से लोगों तक पहुंच रहा है किस तरह की मॉनिटरिंग की जाए है रिलबे बोड के द्वारा उसके बारे बते हैं हमारे पास यहाँ पर एक Control and Command Center है जिसमें कि हम लोग तुरंत आ जाते हैं और घटना को यहाँ से उसको कोडिनेट करते हैं जिस प्रकार की सुविधा और जिस प्रकार के आवशकता है वो सब हम लोग यहाँ से कोडिनेट करके स्टेट गवर्मेंट, NDRF जिस से भी बात करने के आवशकता होती है मेडिकल हेल्प के लिए वो सब हम लोग यहाँ से भी कोडिनेट करते हैं लोकल लेवल पे तो हमारे लोग कोडिनेट करी रहें पर हम लोग भी यहाँ से सेंट्रल लेवल पे सारे कोडिनेशन करके सारा आटेम्ट यही रहता है कि सबसे पहले लोगों को रेस्क्यू कर लिया जाएं कर दो हमारे लोगों करते हैं झाल झाल